दोस्तों, आज की वीडियो आप लोग एंड तक जरूर देखना, चूँकि आज की वीडियो में हम आपको जो ट्रिक बताने जा रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा खतरनाक ट्रिक है और इस ट्रिक के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग इस वीडियो को अपना कीमती समय निकाल कर दो मिनट ज़रूर देखना, क्योंकि ये वीडियो में ऐसी खतरनाक ट्रिक मैं आपको बताऊँगा जो आपके लिए बहुत ज़्यादा काम की होने वाली है और आप चौंक जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, बिना आपका टाइम वेस्ट किए हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर पहली बार चैनल पर आए वीडियो देख रहे हैं तो यहाँ पर इस लाल बटन को प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही इस Bell icon को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों ये सब बिल्कुल फ्री है। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट सेक्शन में चले जाना और कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है। आपको इस तरीके से नाइस ट्रिक लिख के सेंड कर देना है। आप जैसा इतना कुछ कर लेते हैं तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट।
All the choices you made, did you make them again, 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 again?
तो दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले बताया कि आज की जो ट्रिक मैं बताने जा रहा हूं ये काफ़ी ज़्यादा आपके लिए खतरनाक हो सकती है, क्योंकि दोस्तों हम सभी अपने फ़ोन में बहुत सारे सॉफ्टवेयर, बहुत सारे एप्लीकेशंस इंस्टॉल करते हैं, प्ले स्टोर पर जाकर इंस्टॉल करते हैं और बहुत सारे एप्लीकेशन प्ले स्टोर से बाहर जाकर तमाम तरह की वेबसाइट से भी इंस्टॉल करते हैं। तो ऐसे में दोस्तों किस एप्लीकेशन में कौन सा वायरस है भरा हुआ है जो हमारे फ़ोन को डैमेज कर सकता है, वायरस मालवेयर, ये चीज़ हमको नहीं पता होती है। जब हमारे फ़ोन में वायरस आ जाता है उसके बाद हमारा फ़ोन हैंग होने लगता है, गर्म होने लगता है और फ़ोन में बैटरी का बैकअप जो है अचानक से कम हो जाता है। ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम्स हमारे फ़ोन में आ जाती हैं, लेकिन तब बाद में हम कुछ नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसा तरीका बताएंगे कि आप कोई भी एप्लीकेशन अगर इंस्टॉल करते हैं तो चुटकियों में कैसे पता कर सकते हैं कि इस एप्लीकेशन में कोई वायरस वगैरह तो नहीं है। तो इसके लिए दोस्तों आप जिस भी एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड करना चाहते हैं उसे आपको ओपन कर लेना है। तो चलिए मैं एग्जाम्पल के तौर पर आपको एक एप्लीकेशन दिखा देता हूँ डाउनलोड करके। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर वो एप्लीकेशन ओपन कर लेनी है, उसके बाद आपको ऊपर थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है और शेयर पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आप जब शेयर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको कॉपी का ऑप्शन दिखाई देगा, तो यहाँ पर आपको इस लिंक को कॉपी कर लेना है और कॉपी करने के बाद आपको बैक चले आना है। अब दोस्तों आप जब बैक आएंगे तो आप सीधे आपको अपना ब्राउजर ओपन कर लेना है और गूगल ओपन कर लेना है। और दोस्तों गूगल ओपन करने के बाद आपको गूगल के सर्च बार में जाकर टाइप कर देना है virustotal. इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पर virustotal लिखा है, तो इसे आपको टाइप कर देना है। अब दोस्तों आप जैसे यहाँ पर टाइप करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं virustotal की फर्स्ट लिंक आ चुकी है, फर्स्ट वेबसाइट है। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करके इसे ओके कर लेना है और ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, तो आपको बीच वाले फाइल, यूआरएल और सर्च, तो यहाँ पर आपको यूआरएल पर टाइप कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपने जो वो यूआरएल कॉपी किया था उसे आपको यहाँ पर इस तरीके से पेस्ट कर देना है और पेस्ट कर देने के बाद आपको यहाँ पर सर्च पर क्लिक कर देना है।
थोड़ी देर लोडिंग लेगा, उसके बाद ये देख सकते हैं यहाँ पर सारी डिटेल्स आ चुकी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सब कुछ क्लीन क्लीन है, यानी कि हमारी इस एप्लीकेशन में कोई भी वायरस नहीं है और हम बिल्कुल इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर सकते हैं, बिल्कुल सेफ एप्लीकेशन है। तो दोस्तों यहाँ से आप इस एप्लीकेशन की डिटेल्स भी देख सकते हैं, लिंक भी देख सकते हैं, कम्युनिटी, यानी कि आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। यहाँ से समरी भी देख सकते हैं, तो ये आप देख सकते हैं। अब दोस्तों उसके बाद आपको बैक चले आना है और यहाँ से अगर आप कोई फाइल अपने फ़ोन में डाउनलोड करके रखी है तो उस फाइल को भी आप यहाँ से चूज़ फाइल करके अपलोड करके उसे स्कैन कर सकते हैं और यहाँ से आप सर्च भी कर सकते हैं अगर आप किसी फाइल को सर्च करना चाहें तो। तो दोस्तों ये ट्रिक बहुत ही कमाल की है। अब अगर आप, मैंने तो प्ले स्टोर से इस एप्लीकेशन को कॉपी किया था, तो अक्सर प्ले स्टोर पर जो एप्लीकेशन होती है उनमें वायरस नहीं होता है, लेकिन अगर आप प्ले स्टोर से बाहर से कोई एप्लीकेशन अपने फ़ोन में इंस्टॉल करने जा रहे हैं तो इंस्टॉल करने से पहले आप एक बार इस ट्रिक के द्वारा उस एप्लीकेशन को चेक जरूर कर लीजिए, उसके बाद ही अपने फ़ोन में इंस्टॉल कीजिए। तो दोस्तों ये काफ़ी काम की ट्रिक है, आप लोग इस ट्रिक का यूज जरूर कीजिए अगर आप प्ले स्टोर से बाहर कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल करते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो से काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे कि आपको आगे भी ऐसी वीडियो देखने के लिए मिलती रहे, चूँकि ये बिल्कुल फ्री है। Bye bye.